नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने किसी भी सैमसंग के मोबाइल पर आप Sim Card Setting और दोस्तों सिम कार्ड को Enable और डिसेबल कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो पे मैं आपको ये कंप्लीट सेटिंग बताने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको Sim Card Setting शो करूँगा, उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मैं आपको सिम को कैसे Enable और डिसेबल करना है ये भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। यानी कि आपका जो सिम है उसको डीएक्टिवेट और रीएक्टिवेट कैसे करना है वो सेटिंग भी मैं आपको करके बताऊंगा, जो कि आप सैमसंग के फ़ोन पे हालांकि कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने हमारा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को क्लिक कर दीजिएगा। और यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो आप हमारा वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक चेकआउट कर सकते हैं और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आइए हम वीडियो को बिना देर के हुए शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको ले चलता हूँ अपना जो यहाँ पर फ़ोन के सेटिंग है उसमें दोस्तों आप सबसे ऊपर में देख सकते हैं कनेक्शंस, तो यहाँ पर जाइए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर दोस्तों आपको मिल जाएगा सिम कार्ड मैनेजर, ठीक है। तो यहाँ पर जाके दोस्तों आप सिम सेटिंग वगैरह कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर दोस्तों कॉल हो गया, ठीक है, कॉल ऑलवेज यदि आप डुअल सिम यूज़ करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों कॉल ऑलवेज आस्क, या फिर आप सिम वन से ही कॉल करते हैं तो सिम वन सेट कर सकते हैं। और टेक्स्ट मैसेज का भी सेम है और मोबाइल डेटा का भी यहाँ पर सेम है। यदि आप सिम टू यूज़ करते हैं और दोस्तों यहाँ पर सिम टू पे ही आप मोबाइल डेटा को यूज़ करते हैं तो आप ये सेटिंग यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। तो सिम टू यहाँ पर दोस्तों नहीं है, तो उसके बाद दोस्तों ये सेटिंग आप कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जाके, ठीक है, आप यहाँ पर दोस्तों आइकॉन सेटिंग कर सकते हैं सिम का। उसके बाद दोस्तों सिम का नेम आप यहाँ पर दोस्तों, ठीक है, सिम का नेम चेंज कर सकते हैं और सिम का आइकॉन यहाँ पर दोस्तों आप भर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं नेटवर्क मोड, ठीक है। तो नेटवर्क मोड जो है दोस्तों आप यहाँ पर लाइट थ्री जी और टू जी आप यूज़ कर सकते हैं, यानी कि four G, three G, two G. उसके बाद भी दोस्तों यहाँ पर सेटिंग आपको काफ़ी सारा मिल जाता है, जैसे कि हो गया मोबाइल नेटवर्क्स, इसके अंदर भी दोस्तों आपको वोल्टी मिल जाता है, डेटा रोमिंग मिल जाता है, नेटवर्क नेटवर्क मोड मिल जाता है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपका एस एस पॉइंट नेम हो गया और यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं नेटवर्क ऑपरेटर, जो कि दोस्तों आप नेटवर्क सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सेटिंग आपको मिल जाते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जाके आप जो है अपने सिम को Enable और डिसेबल भी कर सकते हैं। सिम कार्ड मैनेजर पे जाइए, सिम पे क्लिक कीजिए, सिम वन सिम टू आप सेलेक्ट कर लीजिए खुद से। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप सिंपली इस बटन को ऑन ऑफ कर दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों ये सेटिंग हो गया आपका Enable एंड डिसेबल। तो यदि दोस्तों आप सिम को यहाँ पर डीएक्टिवेट करना चाहते हैं कुछ देर के लिए तो आप कर सकते हैं यहाँ से, और उसके बाद रीएक्टिवेट भी आप यहीं से कर सकते हैं, ठीक है। तो ये दोस्तों आपके ऊपर में यदि आप करना चाहते हैं तो आप इस सेटिंग को करने के लिए सेम यही प्रोसेस को फॉलो कर लीजिए, तो आप खुद भी ये सेटिंग कर पाओगे। तो मुझे मेरे दोस्तों आपको जो है वीडियो पसंद आएगा। Thanks for watching.